आज बहुत दिनों बाद में मेरा Shambhoo Defence Academy में आना हुआ है। तो सोनिया जी, ये जो बीच में गैप है, मैं कई दिनों से आया नहीं आपके पास में, तो इस बीच के अंदर आपका क्या अचीवमेंट रहा? मतलब कितने बच्चे आपके आर्मी के अंदर या एयरफोर्स वगैरह में सेलेक्ट हुए हैं, उनके बारे में बताइए।
जी, अभी अभी रिसेंटली हमारे जैसे गर्ल्स में एक गौरी नाथावत करके लड़की है, उन्होंने एक्स ग्रुप में और वाई ग्रुप में मधु रावत है, उन दोनों ने रिटर्न और फिजिकल दोनों क्लियर कर लिया है। और रोहित गुजराती करके लड़का है जिसने आर्मी में क्लर्क का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया, जिसमें रिटर्न और फिजिकल दोनों उनके क्लियर हैं और उनकी मेरिट लिस्ट अभी बाकी है आनी। और उसके अलावा रिटर्न में आठ लड़कियों ने क्लियर कर लिया है और चार बॉयज़ ने क्लियर कर लिया है। उसके अलावा उनका फ़िज़िकल अभी बाकी है और फ़िज़िकल की उनकी तैयारी अभी चल रही है हमारी एकेडमी में।
अच्छा सोनिया जी, अभी ऐसी कौन सी भर्तियां हैं जिनकी तैयारी के लिए बच्चे लोग आपके पास आ सकें?
अभी एसएससी जीडी की जैसे रिक्रूटमेंट आने वाली है रैली, और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की आने वाली है, इंडियन कोस्ट गार्ड में नाविक जीडी और नाविक डीबी की रैली आने वाली है। उसके बाद में आर्मी में अभी रिसेंटली पांच जिलों में ये रैली हुई है, जिसमें आप Sikar, चूरू, झुंझुनू, बीकानेर और हनुमानगढ़, उसमें उनका रिटर्न हो चुका है और अब फिजिकल की तैयारी चल रही है, जिसकी डेट है थर्ड जनवरी 2024। हाँ।
अच्छा सोनिया जी, आपकी एकेडमी में मैंने देखा कि लड़कियां ज़्यादा है, तो क्या लड़कियों में सेना के प्रति ये क्रेज़ बढ़ रहा है?
हाँ बिल्कुल, लड़कियों में जैसे उनकी इंस्पिरेशन है कि हाँ एक लड़कियों के लिए स्पेशली एकेडमी खोली गई है, तो वो लोग बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हैं और जो ऑलरेडी यहाँ पे है उनको देख के बहुत लड़कियाँ अट्रैक्ट हो रही है और भी मेरे पास एडमिशन्स आ रहे हैं। हाँ, मेरे पास लड़कियाँ ज़्यादा है कंपेयर टू बॉयज़, मेरे पास स्ट्रेंथ उनकी ज़्यादा है और बढ़ती जा रही है एडमिशन्स मेरे पास गर्ल्स के।
तो आप सोनिया जी थी जो Sikar के अंदर Shambhoo Defence Academy की आप डायरेक्टर हैं, और आपके यहाँ जो ये defense academy है यहाँ पर लड़कियों की संख्या ज़्यादा है, यानी राजस्थान के अंदर मेरे ख्याल से ये एकमात्र defense academy होगी जहाँ पर लड़कियों को फौज के लिए तैयार किया जाता है। यदि आपके आसपास या आपकी बच्ची फौज के अंदर जाना चाहें और उसकी तैयारी करना चाहें तो सोनिया मैम की Shambhoo Defence Academy Sikar के अंदर है। यहाँ पे निसंकोच आप अपने बच्चों को भेज सकते हैं। धन्यवाद।